अगर मैं एक मंथ में 600 पेजेस पढ़ रहा हूँ स्पेक्ट्रम का, इसका मतलब यह हुआ कि मेरा एक बार स्पेक्ट्रम जो है मॉडर्न हिस्ट्री का वो ख़त्म हो जाएगा। अब 600 पेजेस अगर मुझे एक महीने में पढ़ने हैं, इसका मतलब हुआ कि आप 30 डेज से उसको डिवाइड कर लें, ये आएगा आपका 20 पेजेस पर डे। मैं यहाँ पे लिख के भी बता रहा हूँ ताकि आपको और अच्छे तरीके से, आप भी अगर देख रहे हैं वीडियो तो आप भी एक नोटपैड और बुक लेके बैठें, एक ए फोर शीट लेके बैठें और कैलकुलेट करें। तो 600 पेजेस का एक स्पेक्ट्रम बुक है, उसे महीने में एक बार ख़त्म करना है। इसका मतलब यह हुआ कि हमें 20 पेज पर डे स्पेक्ट्रम का पढ़ना होगा। यही मेरा अप्रोच था। निश्चित तौर पे शुरू में मुझे इस अप्रोच के बारे में पता नहीं था, मैं भी एक कॉमन मिसगाइडेड एस्पिरेंट की तरह बस बुक्स को पढ़े जा रहा था। बट ये सब, ये जो सारी समझ है वो सेल्फ लर्निंग के द्वारा आई है। तो अगर आपके पास टाइम है, अगर आप 22 या 23 के लिए प्लान कर रहे हैं और इवन 24 के लिए प्लान कर रहे हैं, तो इस अप्रोच को ज़रूर अपने स्टडी प्लान में शामिल करें कि नंबर ऑफ़ पेजेस हर सब्जेक्ट का आपको डिवाइड कर लेना है।